हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका एक बार बिहार बोर्ड के number one channel Bihar board study पे। डियर स्टूडेंट, जैसे कि अब आप लोग का हिंदी का पेपर होना है, तो डियर आप लोग हिंदी का पेपर देने से पहले आप इस क्लास को पूरी तरह से एंड तक देखिएगा। आप लोग का पेपर जो है ना किस प्रकार का देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं सेम टू सेम इसी प्रकार का आप लोग का हिंदी का पेपर आपको देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम हॉल में, ठीक है। इधर आपका सेट कोड रहेंगे, इसके बाद आपका क्वेश्चन बुकलेट, सीरियल नंबर वगैरह सारा चीज आपको सेम टू सेम हुबहू आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ से आपको यहाँ तक कि आपका बहुत सारे प्रश्न आपको जो है यहाँ से मिलने वाला है सेम टू सेम, इसलिए आपको जो इस क्लास को पूरी तरह से एंड तक देखना और साथ साथ में अपने अपने फ्रेंड्स के ग्रुप वगैरह जहां भी है हर जगह आप लोग शेयर कर देंगे। एंड जो बच्चे नए हैं चैनल को आप लोग प्यारे बच्चों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलेगा इसको हम लोग शुरू करते हैं। स्क्रीन पे आपके समक्ष में पहला क्वेश्चन जैसे कि देख पा रहे होंगे, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहलाता है कि जय कृष्ण शिक्षा पाठ के रचयिता यानी कौन है, बताइए। देखिए मोहन राकेश हो जाएगा, सच्चिदानंद हीरानंद वत्सन आगे हो जाएगा, मलेज हो जाएगा, जय कृष्ण मूर्ति हो जाएगा। तो सब जानते हैं शिक्षा पाठ के रचयिता जो होगा प्यारे, प्यारे बच्चों वह हम लोग जानते हैं कि इसका लेखक जो है यानी कौन है, जय कृष्ण मूर्ति हो जाएगा, ठीक है। जिसका जन्म कब हुआ था ये बिल्कुल आप लोग को इसका आंसर जो बच्चे डी बता रहे हैं बिल्कुल सही है। अब हम लोग बात करते हैं इसका जन्म की अगर बारे में बात किया जाए प्यारे बच्चों तो बिल्कुल आप लोग नोट कर लीजिएगा, बारह मई अठारह सौ पंचानवे को हुआ था। कब हुआ था? बारह मई अठारह सौ पंचानवे को इसका जन्म हुआ था, ठीक है। ये तो आप लोग बिल्कुल नोट कर लीजिएगा। निधन की अगर बात किया जाए तो सत्रह फरवरी को हुआ था। निधन कब हुआ था, है ना, सत्रह फरवरी को हुआ था, ये आप लोगों को पता होगा। सत्रह फरवरी उन्नीस सौ छियासी को यानी इसका क्या हो गया था, निधन हो गया था। किसका? जय कृष्ण मूर्ति का। इनके बारे में आप लोग को पता है। हाँ चलिए आगे हम लोग देखते हैं, दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, त्रिच कहानी किस शैली में लिखी गई है, है ना। तो बताइएगा त्रिच के बारे में आपको बताना है। देखिए त्रिच जो है या किसका है, तो सब जानते हैं कि उदय प्रकाश जी का ये कहानी है, ठीक है। और बताइए ये किस शैली में लिखा गया है, तो ये आत्महत्या के शैली में लिखा गया है प्यारे बच्चों। जो बच्चे आत्मा यानी आत्मकथा शैली के बारे में लिखे गए, इसका आंसर आप लोग का बी प्यारे बच्चों, आप सभी का आंसर राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिएगा, मलियज का मूल नाम क्या था, बताइएगा। मलियज का मूल नाम के बारे में आप लोग को बताना। इससे पहले मैं आपको मलियज के बारे में बता दें कि इसका जन्म कब हुआ था प्यारे बच्चे, उन्नीस सौ पैंतीस को जो है मलियज का जन्म हुआ था। ओके ये चीज आप लोग नोट कर लिए होंगे। अब हम लोग बात करते हैं क्या इसका यानी मूल नाम की अगर बात किया जाए प्यारे बच्चों तो ये तो बिल्कुल पता होगा भरत जी श्रीवास्तव जो इसका मूल नाम था, यानी इसका आंसर आप लोग का डी परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके अब इसका निधन की अगर बात किया जाए तो उन्नीस सौ बिरासी को हुआ था, याद रखिएगा इसका निधन कब हुआ था, उन्नीस सौ बिरासी को हुआ था, ये भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। और इसका जन्म स्थान कहां था, महुआ आजमगढ़ उत्तर प्रदेश हो जाएगा। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, देहरादून में अप्रेंटिस की नौकरी किस लेखक ने किया था, तो याद रखिएगा देखिए देहरादून में जो किया था किसके द्वारा किया गया था, ओम प्रकाश वाल्मीकि के द्वारा किया गया था, ठीक है। ये किस पाठ के लेखक है, ओम प्रकाश वाल्मीकि, तो झूठन का लेखक हो जाएगा ओम प्रकाश वाल्मीकि। प्यारे बच्चों इसका आंसर आप लोगों का ए परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नववधु शब्द जो आपका यानी कौन सा समास हो जाएगा, फाइव नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव। तो बिल्कुल समय समाप्त हो रहा, हम लोग जानते ही हो जाएगा आपका यानी कर्मधारय समास, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। ओके तो जितने सारे बच्चे अभी आप लोग आंसर दे रहे हैं प्यारे बच्चों, आप सभी का आंसर बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेगा आपके स्क्रीन पे, बताइएगा मैदान शब्द का विशेषण क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं मैदान शब्द का विशेषण की अगर बात किया जाए तो प्यारे बच्चों ये हो जाएगा आपका यानी मैदानी, बिल्कुल इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। क्या हो जाएगा जी, मैदानी, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए फिर चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन आ गया सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कहलाता है।
क्या किस पाठ क्या आया है कि अगर त्रिच को देखो तो उसमें कभी आंख मत यानी मिलाओ, आंख मिलते ही वह आदमी के गंध पहचान लेता और फिर, फिर पीछे लग जाता, फिर तो आदमी चाहे पूरे पृथ्वी का चक्कर लगा ले, त्रिच पीछे पीछे आता है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, जल्दी बताएंगे फटाफट। चलिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, ये झूठन होगा कि उसने कहा था या त्रिच या आपका आ, क्या हो जाएगा, त्रिच या त्रिशा हो जाएगा। तो बिल्कुल इसके बारे में आप लोग को डेफिनेटली पता होना चाहिए। सिक्स नंबर क्वेश्चन का, तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर आपका त्रिच जो है बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे सेवन नंबर क्वेश्चन प्यारे बच्चों, जयकृष्ण मूर्ति क्या थे बताइएगा। जयकृष्ण मूर्ति के बारे में आप लोग को बताना है। सो डेफिनेटली इसका आंसर आप लोग का परफेक्ट होना चाहिए प्यारे बच्चों, जल्दी बताएंगे। देखिए अगर जयकृष्ण मूर्ति की अगर बात किया जाए तो हम लोग जानते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा जी। सो राइट आंसर होगा आपका यानी सेवन नंबर क्वेश्चन का आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होना चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा, जयकृष्ण मूर्ति यानी क्या थे, एक विश्व शिक्षक थे, देश शिक्षक थे, राज्य शिक्षक थे, या विश्व शिक्षक थे या गांव शिक्षक थे। चलिए तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा जी, चलिए तो इसका आंसर आपका विश्व शिक्षक यानी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन देखिएगा, किस खंड किस खंड की प्रस्तावना में जो कहा गया कि भिगो दूंगी आग जग की छोर, यानी काव्य खंड होगा, गद्य खंड, प्रतिपूर्ति या इनमें से कोई नहीं। तो आठ नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना प्यारे बच्चों। इसका आंसर की अगर बात किया जाए तो काव्य खंड इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके क्वेश्चन देखिएगा, करबक शीर्षक शीर्षक कविता यानी किसने लिखा था, नाइन नंबर क्वेश्चन आपको बताना है प्यारे बच्चों, इसके बारे में आप लोग बताइएगा। चलिए मलिक मोहम्मद जायसी हो जाएगा, तुलसीदास हो जाएगा, सूरदास या आपका कबीरदास हो जाएगा। तो बताइए नाइन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, तो हम लोग जानते हैं करबक शीर्षक के कविता जो है कौन है, मलिक मोहम्मद जायसी। और आप लोग जितने सारे बच्चे आप लोग मलिक मोहम्मद जायसी बता रहे प्यारे बच्चे, इसका राइट आंसर हो जाएंगे। दस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, किसने लिखा भोजन की नंद यानी अचमन लिही मांगत सुर झुटनिया, तो ये हो जाएगा जायसी का है, तुलसीदास का है, सूरदास का या मीरा का हो जाएगा। तो देखिए इसकी अगर बात किया जाए तो ये हो जाएगा आपका यानी सूरदास का, और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा सूरदास। देखिए सूरदास के दीक्षा गुरु कौन थे प्यारे बच्चों, इनके बारे में बताइए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में है, ठीक है। चलिए बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, फटाफट आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो सूरदास के दीक्षा गुरु कौन थे प्यारे बच्चों, तो बिल्कुल हम लोग जानते हैं। इसका अगर आंसर की बात किया जाए तो इसका आंसर आपका महाप्रभु वल्लभाचार्य। जितने सारे बच्चे अभी आप लोग आंसर दे रहे हैं, आप सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ए राइट आंसर हो जाएंगे। वही देखते हैं हम लोग क्वेश्चन देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन, नवदास किसके शिष्य थे, बारह बारह नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। अग्रदास के थे, रमानंद के, वल्लभाचार्य आपका विठ्ठलनाथ के। तो बताइए नवदास के बारे में प्यारे बच्चों आप लोग बताएंगे इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा। सो आप सभी बच्चों का आंसर यानी बिल्कुल परफेक्ट आंसर होना चाहिए नवदास के बारे में जी बताइए। चलिए चलिए गुड आंसर। देखिए हम लोग बात करते हैं अगर नवदास के बारे में तो हम लोग जानते हैं इसका आंसर आपका अग्रदास हो जाएंगे, अग्रदास के थे और इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके तुलसीदास के माता पिता का नाम बताइएगा प्यारे बच्चों, इसका आंसर क्या हो जाएगा। तुलसी एवं आत्माराम दुबे था, या आपका यानी लस्सी एवं आत्माराम दुबे था, या कुल्फी एवं आत्माराम दुबे, या राबड़ी एवं आत्माराम दुबे। तो बताइए तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों। सो बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट होगा, हम लोग जानते हैं हुलसी एवं आत्माराम दुबे, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए बिल्कुल आप सभी बच्चों का आंसर परफेक्ट आना चाहिए, गुड आंसर। चलिए।
आप लोगों को बताना है कि तुलसीदास का जन्म कब हुआ था, प्यारे बच्चों इसके बारे में बताइए, जल्दी बताएंगे। तो हम लोग जानते हैं पंद्रह सौ तैंतालीस को जन्म हुआ था, फिर से नोट कर लीजिएगा, मैंने कई बार आपको कई क्लास में बताया था, पंद्रह सौ तैंतालीस को जन्म हुआ था और सोलह सौ तेईस को जो है निधन हो गया था, ठीक है। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे नवदास के दीक्षा गुरु कौन थे प्यारे बच्चों, चौदह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ठीक है। तो जल्दी बताइएगा नवदास के दीक्षा गुरु की अगर बात किया जाए तो प्यारे बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो हम लोग जानते हैं स्वामी अग्रदास, यानी ऑप्शन आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएंगे। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ठीक है, यानी भूषण के पिता का क्या नाम था, मधु मधुकर त्रिपाठी था, श्याम तिवारी, गणपति झा या रत्नाकर त्रिपाठी। तो बताइए पंद्रह नंबर क्वेश्चन का प्यारे बच्चों इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे। तो चलिए हम लोग जानते हैं भूषण के पिता का नाम क्या थे, तो बिल्कुल आप लोग का आंसर डेफिनेटली परफेक्ट आंसर होना चाहिए प्यारे बच्चों, क्या हो जाएगा जी। सो बिल्कुल आप लोगों का आंसर परफेक्ट आंसर होगा। काफी बच्चे बता रहे हैं कि सर यानी क्या हो जाएगा जी, ऑप्शन डी बता रहे हैं, कुछ बच्चे बी बता रहे हैं, कुछ बच्चे सी बता रहे हैं। तो बताएंगे, तेजी से आंसर देने का प्रयास कीजिएगा मेरे दोस्त, क्या हो जाएगा इसका। तो रत्नाकर त्रिपाठी जो भी बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रत्नाकर त्रिपाठी इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ रत्नाकर त्रिपाठी, ठीक है। इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा जी, डी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार थे बताइए। सोलह नंबर क्वेश्चन, या आदि काल के थे या भक्ति काल के थे, रीति काल के, आधुनिक काल के, तो जल्दी बताइए सोलह नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। तो हम लोग जानते हैं यह आधुनिक काल के थे और इसका जन्म कब हुआ था, बालकृष्ण भट्ट का, बातचीत के लेखक बालकृष्ण भट्ट का जन्म अठारह सौ चौवालीस को हुआ था, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था प्यारे बच्चों, इनके बारे में बताइए। चलिए मैं आपको बताया कि तेईस जून अठारह सौ चौवालीस को इसका जन्म हुआ था और बीस जुलाई उन्नीस सौ बीस जुलाई एकदम नोट कर लीजिएगा, बीस जुलाई उन्नीस सौ चौदह को निधन हो गया था, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, और बता दिया आपको ना, अब इसका देखिए इसका इलाहाबाद निवास स्थान तो था इलाहाबाद उत्तर प्रदेश था, और आप लोग जो भी बच्चे आप लोग डी बता रहे हैं प्यारे बच्चों, आप सभी बच्चों का आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं बात करते हैं अगर हम किसकी, अगर तो बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान तो आपको बता दी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल परफेक्ट आ गया। माता का नाम यानी पार्वती देवी, पिता का नाम बेनी प्रसाद भट्ट, ठीक है। चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे अठारह नंबर क्वेश्चन, उसने कहा था किस, उसने कहा था किस वर्ष की रचना है बताइए। देखिए उसने कहा था कि लेखक कौन था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी था, और एक कब प्रकाशित हुआ था मैं आपको बता दूं कि उन्नीस सौ पंद्रह को, तो इसका आंसर आप लोग का उन्नीस सौ पंद्रह राइट आंसर हो जाएंगे। चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था जल्दी बताइए। तो बिल्कुल आपको आप लोग का आंसर परफेक्ट होना चाहिए। हम लोग जानते हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म सात जुलाई को हुआ था। कब हुआ था प्यारे बच्चों, बिल्कुल आप लोगों को पता होना चाहिए, सात जुलाई को हुआ था, सात जुलाई अठारह सौ तिरासी को हुआ था, ठीक है। और वहीं अगर निधन की बात किया जाए तो बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस को निधन हो गया था, ठीक है। चलिए चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था प्यारे बच्चों जल्दी बताइए। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन का आपके स्क्रीन पे, तो हम जानते हैं इसका आंसर की अगर बात किया जाए तो जयपुर राजस्थान ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएंगे सी, ठीक है। यानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था, जयपुर राजस्थान हुआ था, ठीक है। तो चलिए बहुत ही बढ़िया, जितने सारे बच्चे आप लोग बता रहे हैं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट आ रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, जयप्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था। देखिए हम लोग जानते हैं जयप्रकाश नारायण को यानी लोकनायक के नाम से जानते हैं, ठीक है, जेपी के नाम से जाना जाता है। उसका बचपन का नाम जो था बाउल था, और इसका आंसर आप लोग का डी प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। संपूर्ण क्रांति वाला पार्ट भाषण के रूप में यानी गांधी गांधी मैदान में जेपी ने कब दिया था बताइएगा। पांच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को दिया था, छह जून उन्नीस सौ सत्तर को दिया था या सात जून उन्नीस सौ छिहत्तर या आठ आठ जून उन्नीस सौ सतहत्तर को दिया था। चलिए बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे। सो आप लोग का आंसर परफेक्ट हो जाएगा पांच जून उन्नीस सौ चौहत्तर प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। रामधारी सिंह दिनकर जी की पत्नी का क्या नाम था? ठीक है, तो बताइए रामधारी सिंह दिनकर जी की पत्नी का नाम की अगर बात किया जाए प्यारे बच्चों, आप लोग का आंसर परफेक्ट होगा, यानी श्यामा, श्याम, श्यामावती देवी, यानी ऑप्शन आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्या हो जाएगा, रामधारी रामधारी सिंह दिनकर का यानी प्रभावती देवी होगा या श्यामावती देवी हो जाएंगे। चलिए बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त, जिंदाबाद। चलिए हम लोग जानते हैं रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था, बिल्कुल मैं, मैंने बता दिया आपको उन्नीस सौ आठ को हुआ था, कहाँ? बेगूसराय सिमराय में हुआ था, ठीक है जी। चलिए बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त, जिंदाबाद। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन देख पा रहे होंगे हम लोग twenty three number question, Ramdhari Singh Dinkar का जन्म कहाँ हुआ था? तो इटारसी मध्य प्रदेश में हुआ था, ढाका में हुआ था, लम्ही वाराणसी, बिल्कुल ये तीनों नहीं होगा, इसका आंसर आपका सिमराय बेगूसराय बिहार, यानी ऑप्शन आप लोग का डी हो जाएगा, मैंने अभी आपको जस्ट बताया, ठीक है। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पर रोज कहानी के नायिका कौन है? देखिए हम लोग जानते हैं रोज कहानी के लेखक कौन है, अज्ञेय जी है, और इसमें नायिका मुख्य पात्रा जो थी यानी कौन थी, मालती थी, ठीक है। मालती का पति पेशे से क्या थे, डॉक्टर थे, उसका नाम क्या था, डॉक्टर महेश्वर, ठीक है। और इसका पुत्र का नाम क्या था, टीटी था, ये भी आप लोगों को पता ही होगा। चलिए हाँ आगे देखेंगे आपके स्क्रीन पर रोज शीर्षक कहानी का पूरा नाम क्या था प्यारे बच्चों? तो हम लोग जानते हैं लौटती पगडंडिया था, छोरा हुआ रास्ता या विमुक्ता या गैंग्रीन था। तो हम लोग जानते हैं रोज शीर्षक कहानी में पूर्व नाम जो था उनका यानी क्या था। चलिए तो देखिए आप लोगों का आंसर बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। ये गैंग्रीन जो है इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, उसका पूर्व नाम जो है गैंग्रीन था। और ये गैंग्रीन एक बीमारी है जो ठीक है, यानी किसका ऑपरेशन करके आए थे, गैंग्रीन का ऑपरेशन करके आए थे मालती के पति। भगत सिंह का पैतृक गांव कहाँ था, जल्दी बताइए, इनके बारे में आप लोगों को बताना चाहिए। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो हम लोग जानते हैं खटक कला पंजाब, आप लोग जितने सारे बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल आप लोग का आंसर प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे देखेंगे आपके स्क्रीन पे प्यारे बच्चों सिपाही की माँ एकांकी की कथा वस्तु के बारे में बताइएगा, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का। तो सिपाही की माँ एकांकी कथा वस्तु जो होगा निम्न मध्यम वर्ग की होगा, और ये बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे, जो भी बच्चे आप लोग बताए। सत्ताईस का आप लोग का क्या हो जाएगा जी, ये राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे देखेंगे आपके स्क्रीन पे question number twenty eight, Jagdish Chandra Mathur का जन्म कहाँ हुआ था बताइएगा। चलिए बताइए जगदीश चंद्र माथुर के बारे में आप लोग को बताना प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा। ओके चलिए तो चलिए साझा उत्तर प्रदेश बता रहे, कुछ बच्चे डी बता रहे, कुछ बच्चे सी बता रहे हैं। हाँ तो बताइए फटाफट तेजी से आप लोग आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, फटा फटाफट बताइएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो मैं आपको बता दूं इसका जन्म सोलह जुलाई उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था। कब हुआ था जी? सोलह जुलाई उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था, ठीक है, बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था। और अब बता दें इसका निधन की अगर बात किया जाए तो उन्नीस सौ अठहत्तर को इसका निधन हो गया था। जगदीश चंद्र माथुर का जन्म जो है शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश, यानी ऑप्शन आप लोग का डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे सिपाही की माँ एकांकी की एकांकीकार का नाम बताइएगा। तो हम लोग जानते हैं मोहन राकेश हो जाएगा। सिपाही की माँ का लेखक जो है कौन हो जाएगा, मोहन राकेश, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके जितने सारे बच्चे आप लोग मोहन राकेश बता रहे प्यारे बच्चों, आप लोगों का आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे किस पात्र का कथन है कि भैया मेरे लिए जो करे लाएंगे वो ताड़ों और बातों के जो है करों के भी से अच्छे होंगे। ये किसने कहा था? ये मुन्नी कहा था, ठीक है। किसने कहा था जी? मुन्नी ने कहा था, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा जी, मुन्नी राइट आंसर हो जाएंगे। तो मुन्नी जो थी यानी मानक की बहन है, ठीक है, और बिस्नी यानी मानक का माँ है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पर कवित्व शीर्षक पाठ के रचयिता कौन है जल्दी बताइए। इकतीस नंबर क्वेश्चन का आप लोगों को बताना है। तो कवित्व का आप लोगों को पता होना चाहिए, भूषण हो जाएगा प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग का ए जो है ना राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा आपके साथ तुमुल कोलाहल कलह में जो शीर्षक कविता के कवि का नाम बताइएगा। देखिए तुमुल कोलाहल कलह में जो शीर्षक कविता है उनका नाम आप लोग को बताना, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सचिवेंद्र पंत या आपका माधवी वर्मा। तुमुल कोलाहल कलह का बताइएगा प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा जयशंकर प्रसाद, यानी आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, जितने सारे बच्चे आप लोग जयशंकर प्रसाद बता रहे हैं तुमुल कोलाहल का, इसका राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए कोई नहीं, बहुत अच्छे सभी बच्चों का आप लोग का आंसर सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिएगा, तुमुल कोलाहल कलह में जो शीर्षक कविता किस पुस्तक से ली गई है। देखिए तुमुल कोलाहल कलह में जो है शीर्षक पुस्तक में किस लिया गया है, कामायनी से लिया गया है, झरना से, आंसू से या लहर से लिया गया है। तो बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चों। सो डेफिनेटली आप लोग का आंसर परफेक्ट होना चाहिए। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग का हो जाएगा यानी कामायनी, ऑप्शन आप लोग का ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, देखिए कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कहाँ हुआ था बताइए। चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। सो आप लोग का आंसर डेफिनेटली परफेक्ट होना चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा जी? सो चलिए बताइए, आप सभी बच्चों का आंसर परफेक्ट होगा, निहालपुर इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, यानी इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे कवियों का कवि जो है किसे माना जाता है, जल्दी बताइए। तो देखिए कवियों का कवि जो है शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। कवि गजानन माधव मुक्तबोध का जन्म जो है कहाँ पे हुआ था बताइए। हाँ, सिमरिया बेगूसराय बिहार हुआ था, वाराणसी उत्तर प्रदेश हुआ था, इटारसी मध्य प्रदेश हुआ था, या शिवपुर यानी ग्वालियर हुआ था। चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा जी, फटाफट आप लोग बताएंगे इसका। चलिए गुड आंसर, वेरी गुड। हाँ, तो देखिए अगर इसका आंसर की बात किया जाए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा जी, थर्टी सिक्स का आप लोग को आंसर बताना है। तो प्यारे बच्चों इसका आंसर श्योपुर ग्वालियर यानी उत्तर प्रदेश राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, ग्वालियर मध्य प्रदेश। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा, मध्य प्रदेश के किस कविता संग्रह पर रघुवीर शाह की जो है साहित्य अकादमी जो है पुरस्कार मिला था उसको। सैंतीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग को आंसर बताना प्यारे बच्चों। चलिए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे, तो इसका अगर आंसर की बात किया जाए लोग भूल गए, यानी ऑप्शन आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कितना है, थर्टी, हाँ थर्टी एट हो गया। प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता के कवि का नाम बताइएगा। तो चलिए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, प्यारे नन्हे बेटे कविता का नाम जो होगा आपका यानी क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो ये हो जाएगा आपका विनोद कुमार शुक्ल। जो भी बच्चे आप लोग विनोद कुमार शुक्ल बता रहे हैं बिल्कुल सही है। कवि विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ था प्यारे बच्चों, उनचालीस नंबर क्वेश्चन का आप आंसर बताएंगे। ठीक है, चलिए तो डियर जल्दी तेजी से आप लोग आंसर बताइएगा, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो इटारसी मध्य प्रदेश बता रहे कुछ बच्चे, कदम कुआं बिहार होगा, वाराणसी उत्तर प्रदेश या रायपुर हो जाएगा। तो डियर इसका अगर आंसर की बात किया जाए तो इसका आंसर आप लोग का रायपुर जो है ना राइट आंसर हो जाएंगे। जो भी बच्चे आप लोग रायपुर बताएं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट है। छत्तीसगढ़ इतने पास अपने शीर्षक संकलन किस कवि के द्वारा जो है लिखा गया है, इनके बारे में बताइए प्यारे बच्चों, इनका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा। सो डेफिनेटली आप सभी बच्चों का आंसर परफेक्ट होना चाहिए। इसका आंसर आपका शमशेर बहादुर सिंह हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जी, डी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन क्या कहलाता है।
किस कवि ने लिखा है कि खेत रहने वालों की सूची जो है अप्रकाशित है, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो हम मैं बता दूं इसका जो होगा आपका यानी अशोक वाजपेयी हो जाएगा, ठीक है प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग का अशोक वाजपेयी राइट आंसर हो जाएंगे। कवि ज्ञानंदपति का निवास स्थान कहाँ था, इनके बारे में बताइए। 42 नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कवि ज्ञानंदपति का निवास स्थान की अगर बात किया जाए तो वे वाराणसी, वाराणसी उत्तर प्रदेश। प्यारे बच्चों इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। वाराणसी तीन यानी किस पार्ट में आया है कि आवाज में भी नहीं आ, यहाँ आती है, यह बताइए, सॉरी ये वाला क्वेश्चन नहीं है, किस पार्ट में आया है कि जो आवाज भी नहीं आती है यहाँ तक ना जो है आवाज की रोशनी की आवाज, तो बताइए प्यारे बच्चों इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? ये अधिनायक का होगा, हारजीत का होगा, या गांव का घर, या आपका यानी जन जन का चेहरा एक होगा, ठीक है। तो बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा? तो गांव का घर बता रहे हैं आप लोग, काफी बच्चे बता रहे हैं कि सर और गांव का घर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल सभी बच्चों का आप लोग का आंसर आपका राइट आंसर है, ठीक है। तो जो ही बच्चे आप लोग सी बताएं आप लोग का आंसर प्यारे बच्चों राइट आंसर है, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, कलर की मौत शीर्षक कहानी की रचयिता का नाम बताइए, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर की अगर बात किया जाए प्यारे बच्चों तो इसका आंसर आपका हो जाएगा अंत चेखव, यानी बिल्कुल इसका आंसर आपका परफेक्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन देखिएगा गाइडो मोपासा का जीवन काल के बारे में बताइए। देखिए गाइडो मोपासा का आपको जीवन काल के बारे में बताना है, ठीक है। चलिए तो देखिए गाइडो गाइडो मोपासा का जीवन काल जो था यानी 1850 से लेकर अठारह सौ तिरानवे तक था, और इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा यानी 1850 से अठारह सौ तिरानवे। घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ बताइएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये तो हम लोग बचपन से पढ़ के आ रहे हैं। तो घुटने टेकने का मतलब होता है हार मानना, यानी बिल्कुल इसका आंसर आपका परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्या अगला समाज का विशेषण क्या हो जाएगा, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन, समाज का विशेषण जो होगा सामाजिक हो जाएगा, क्या हो जाएगा जी सामाजिक, बिल्कुल इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे आपके स्क्रीन पे आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ बताइए। 48 नंबर क्वेश्चन, कष्ट होना बिल्कुल नहीं, अचानक मुसीबत आना, ये बिल्कुल इसका आंसर आपका बी जो है ना परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, यानी आसमान टूटना मतलब अचानक मुसीबत आना। छठी का दूध आना आदि आना, इसका मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? उनचास नंबर क्वेश्चन का आपके स्क्रीन पे है आपके समक्ष में, जल्दी बताइएगा इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। सो डेफिनेटली आप लोग का आंसर परफेक्ट होगा, अत्यधिक कठिन होना, यानी ठीक है इसका आंसर आपका भी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। कलर की कलाई खुलना का अर्थ बताइएगा प्यारे बच्चों, इनका आंसर आपका क्या हो जाएगा। देखिए हम लोग जानते हैं कलाई खुलना का मतलब भेद प्रकट हो जाना होगा, यानी ऑप्शन आप लोग का भी राइट आंसर हो जाएंगे। हाथी का पर्यायवाची जो होता है यानी क्या होता है, गज भी होता है, हस्ती भी होता है, मतंग, यानी इनमें से सभी इसका पर्यायवाची और इसका आंसर प्यारे बच्चों आप लोग का आंसर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। ओके क्वेश्चन देखिएगा, छात्रों के रहने का स्थान को क्या कहलाता है, बिल्कुल आप लोग को पता होना चाहिए, छात्र का रहने का स्थान को जो है छात्रावास कहा जाता है। इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों इसका आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, छात्रावास कहा जाता है। क्वेश्चन देखिएगा, आंखों के सामने के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। 53 का आपको आंसर बताना है। आंखों के सामने के लिए एक शब्द का इस्तेमाल जो किया जाता है वो प्रत्यक्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा प्रत्यक्ष, जो भी बच्चे बताएं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्या हो जाएगा प्रत्यक्ष बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे स्वीकार करने के लिए योग्य, स्वीकार करने योग्य क्या होगा, इनका अनेक शब्द का एक शब्द है, तो ये क्या हो जाएगा जी, जल्दी बताइए। बहुत ही बढ़िया, तो हम लोग जानते हैं ये जो होगा आपका वर्णीय, यानी ऑप्शन आप लोग का भी राइट आंसर हो जाएंगे। जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहा जाता है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो बिल्कुल आप लोग को पता होना चाहिए, जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु कहा जाता है। ओके, चलिए आगे देखिएगा, जिसकी दर्शन प्रिय मानी जाए उसको क्या कहा जाएगा, जिसकी दर्शन प्रिय मानी जाए उसको जो हम लोग यानी क्या कहेंगे, प्रिय दर्शन कहेंगे। प्यारे बच्चों बहुत ही आसान क्वेश्चन, एकदम इजी क्वेश्चन है, ठीक है, ये आप लोग पढ़ रखे होंगे बचपन से। लंबोदर कौन सा समास होगा प्यारे बच्चों, 57 का आपको बताना है। तो लंबोदर जो है आपको हम जानते हैं बहुव्रीहि समास है, कौन सी समास है, तो बहुव्रीहि समास है, इसका आंसर आप लोग का सी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके, देखिए हाथ पैर कौन सा समास होगा प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं इसमें डबल जोड़ है, तो ये हाथ पैर आपका जो होगा द्विन समास, जिसमें अगर जैसे माता पिता भाई बहन इस तरह का जो समास जो भी देखे तो ये द्विन समास हो जाएगा आपका, ठीक है। राजकुमार में कौन सा समास आएगा बताइए, उनसाठ नंबर क्वेश्चन का आपको बताना है, राजकुमार जो होगा यानी कौन, कौन सा समास हो जाएगा जल्दी बताइएगा। तो इसका बता देगा, अगर इसका आंसर की अगर बात किया जाए तो तत्पुरुष समास हो जाएगा प्यारे बच्चों, आप लोग का आंसर बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, यानी गगनचुंबी कौन सा समास होगा आपका, यानी गगनचुंबी के बारे में बताइए। तो गगनचुंबी की अगर बात किया जाए तो इसका आंसर आप लोग का हो जाएगा यानी तत्पुरुष समास हो जाएगा। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे आलसी का विलोम क्या होता है, तो आलसी का विलोम बिल्कुल डेफिनेटली आपको पता है, आलसी का विलोम जो होगा क्या हो जाएगा जी 61 का, तो आलसी का विलोम होता है यानी हाँ नासमझ या अगात, या अगात या तेजस्वी आपका यानी उद्यमी। तो बताइए इकसठ नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है, तो इसका आंसर जो होगा क्या हो जाएगा, यानी आगात होगा या नासमझ या तेजस्वी लोग कह सकते हैं इसको हम लोग, ठीक है जी। चलिए आगे देखिएगा, ज्ञात का अज्ञात हो जाएगा, क्या हो जाएगा जी, ज्ञात का जो होगा अज्ञात हो जाएगा, ठीक है, ज्ञात का आंसर क्या हो जाएगा, अज्ञात हो जाएगा, बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, ठीक। चलिए आगे देखिएगा आप कैसे अनुराग का उल्टा क्या होता है, बहुत ही आसान क्वेश्चन हम लोग जानते हैं, अनुराग का उल्टा विराग हो जाता है। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे करुण का विलोम क्या होगा प्यारे बच्चों, जल्दी बताइए, 64 का आपको बताना है, करुण का विलोम क्या होता है। चलिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप लोग को इसका आंसर पता है, निष्ठुर इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्राचीन का जस्ट उल्टा क्या होता है, 65 का आपको बताना है। प्राचीन का अगर उल्टा की बात किया जाए अवाराचीन, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो अवाराचीन जो भी बताएं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट होगा, ठीक है। गण, गणतंत्र का विलोम क्या होता है, तो गणतंत्र का उल्टा जो होता है क्या होता है प्यारे बच्चों, राजतंत्र होता है, और इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द बताइएगा, तो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द भूमि होगा, मिट्टी होगा, या आगे देखिएगा पताल होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए पृथ्वी का पर्यायवाची बताना है, तो देखिए आपको बताना पृथ्वी का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, ठीक है। पृथ्वी का पर्यायवाची जो होगा प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, चलिए तो पृथ्वी का पर्यायवाची जो होगा आपका भूमि हो जाएगा, बिल्कुल हम लोग पृथ्वी धरातल यानी दे सकते हैं, इसका आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। आकाश का पर्यायवाची बताना है, तो देखिए आकाश का पर्यायवाची की अगर बात किया जाए तो हम लोग जानते हैं आकाश जो है नभ हो जाएगा, गगन हो जाएगा, अंबर हो जाएगा, ये उपयुक्त में से सभी इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। कौन जल का पर्यायवाची है, तो देखिए जल का पर्यायवाची की अगर बात किया जाए तो देखिए नीर हो जाएगा, पेय हो जाएगा, पानी हो जाएगा, वही हो जाएगा। उपयुक्त में से सभी इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। रक्षाबंधन कौन संज्ञा है प्यारे बच्चों, 70 नंबर क्वेश्चन का आपको बताना है, तो रक्षाबंधन जो होगा आपका यानी व्यक्तिवाचक हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा जी, व्यक्तिवाचक राइट आंसर हो जाएंगे। त्रिभुवन शब्द में कौन सा समास आता है बताइए, 71 नंबर क्वेश्चन आपको बताना इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपका जो होगा द्विगु हो जाएगा। द्विगु कौन सा समास होगा, तो द्विगु इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। चिरिमार आपको बताना, चिरिमार जो होगा यानी कौन सा समास है, 72 का बताना है। चिरिमार की अगर बात किया जाए तो चिरिमार आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा प्यारे बच्चों। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे बेईमान शब्द का प्रकृति बताइएगा। बेईमान शब्द विदेशज है, देशज है, तद्भव है, देशज है, तो ये बिल्कुल आपको पता होना चाहिए, ये जगह विदेशज हो जाएगा। इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। विशेषण के कितने भेद होते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एकदम बिल्कुल आसानी से दे सकते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि इसके चार भेद होते हैं और जो बच्चे आप लोग चार बताएं बिल्कुल सही है। भाषण के लिए उपयुक्त विशेषण क्या होगा, चलिए बताइए। तो भाषण के लिए हम लोग इसका क्या हो जाएगा, ओजस्वी इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। कक्षा में डेढ़ छात्रों की कमी नहीं है, बताइए कौन सा छात्र की जो है कमी नहीं, 76 का आप लोग को बताना है। तो हम लोग दे सकते हैं आलसी छात्रों की कमी नहीं, यानी ऑप्शन आप लोग का डी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, यानी ग्राम शब्द का विशेषण, तो ग्राम शब्द का ग्रामीण, यानी ऑब्वियसली इसका 77 का आपका जो है बी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे, यानी देह कौन लिंग है, तो प्यारे बच्चों देह के बारे में बताना है, तो देह जो होगा आपका यानी क्या हो जाएगा जी, स्त्रीलिंग हो जाएगा। आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पर आए कौन सा लिंग है, तो आय के बारे में बताइए, तो आय जो होगा आपका ये भी जो है स्त्रीलिंग ही होगा, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। खटिया कौन लिंग है बताइए, खटिया के बारे में बताना है, ये जो होगा कौन, कौन सा लिंग हो जाएगा, खटिया जो होगा प्यारे बच्चे ये हो जाएगा आपका यानी स्त्रीलिंग हो जाएगा, और इसका आंसर आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। निष्का, निष्कासन में जो है उपसर्ग क्या होगा, ठीक है, तो निष्कासन में उपसर्ग की अगर बात किया जाए तो निश जो होगा इसका उपसर्ग हो जाएगा, इसका आंसर आपका सी राइट आंसर। अपमान में उपसर्ग क्या हो जाएगा, तो अप जो हो इसका यानी क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा, तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अभियोजन शब्द में उपसर्ग बताइएगा, तो अभी जो होगा आपका यानी अभी जोड़ योजन, तो ये जो है अभी जो जोड़ा, जोड़ा गया नया शब्द जोड़ा गया, और यही जो है अभी इसका उच्चारण से भी निकाल सकते हैं, तो इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों जो हो जाएगा यानी उपसर्ग हो जाएगा। प्रकाश इत में कौन सा जो प्रत्यय होगा, प्रत्यय जो है शब्द का लास्ट का उच्चारण से आप निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो इत की बात हो रही है तो प्यारे बच्चों प्रकाश इत, लास्ट में किसकी बात हो रही है, इत की बात हो रही है, तो ऑप्शन आपका ए राइट आंसर। विभागीय, विभागीय लास्ट में किसकी बात हो रही है, विभाग ये की बात हो रही है, यानी तो यहाँ आपका हो जाएगा ई हो जाएगा, ठीक है, विभाग ई है, ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग का ए जो है ना राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, देखिएगा जुर्माना में प्रत्यय बताइएगा, जुर्माना ना प्रत्यय बताइए 86 का आपको बताना, प्रत्यय जो होगा आपका यानी क्या हो जाएगा जी, जुर्माना यानी आना, जुर्माना यानी आना की बात हो रही है, तो इसका आंसर आप लोग का बी राइट आंसर हो जाएंगे। मधुरी, मधुरिमा में प्रत्यय बताइएगा 87 का आपको बताना, मधुरिमा की अगर बात किया जाए तो मधुरी ईमा लास्ट में किसकी बात हो रही है, ईमा हो रहा है उच्चारण से, तो इसका आंसर आपका ईमा यानी ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। त्रिलोक शब्द में जो है कौन सा समास होगा, एट्टी लोक बताइए, एटी का, तो हम लोग जानते हैं त्रिलोक, त्रिलोक की बात हो रही है तो ऑब्वियसली ये बहुविधि आप लोग बता रहे हैं, वेरी गुड। तो हम लोग जानते हैं द्विगु होगा या बहुविधि, तो देखिए त्रिलोक यानी संख्या का जो है यहाँ बोध होता है, तो इससे हम लोग जो है पता कर सकते हैं कि ये द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है, जिसमें संख्या आ जाएगा समझो वो द्विगु समास होगा आपका, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, जो स्त्री अभिनय करता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा प्यारे बच्चों, तो हम लोग जानते हैं बहुत ही आसान है, जो स्त्री अभिनय करता है उसको अभिनेत्री कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, कुर्सी शब्द जो आपका यानी क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। तो कुर्सी जो होता है यानी जातिवाचक होता है और इसका आंसर आप लोग का भी राइट आंसर हो जाएंगे। देह जो है, देह जो है कौन सा लिंग है प्यारे बच्चों, इनके बारे में बताइए। देहज के बारे में बताना है तो देहज जो होगा आपका यानी क्या हो जाएगा जी, सो डेफिनेटली आप लोग का आंसर पुल्लिंग राइट आंसर हो जाएगा। छात्रावास का लिंग निर्णय करें तो छात्रावास का अगर लिंग निर्णय करते हैं तो यह जो हो जाएगा आपका यानी क्या हो जाएगा, पुल्लिंग हो जाएगा, ठीक है। बाल का लिंग निर्णय अगर करते हैं तो बाल क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, ये पुल्लिंग या स्त्रीलिंग हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिएगा आपके इसके सदाचार का संधि विच्छेद कीजिए तो सदाचार का आपका जो है सदचोर आचार हो जाएगा, क्या हो जाएगा जी, सदचोर आचार हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का जो है सी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखेंगे विद्यालय में का, का संधि विच्छेद बताइए। विद्यालय का आपको संधि विच्छेद बताना है, 95 का बहुत ही आसान क्वेश्चन है। विद्यालय का संधि विच्छेद की अगर बात किया जाए तो विद्याजोर आले, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर जाएंगे। उद्घाटन का संधि विच्छेद बताइएगा, 96 आपके स्क्रीन पे बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो अगर इसका बात किया जाए तो उत्तजोर घाटन हो जाएगा प्यारे बच्चों, जो भी बच्चा आप लोग सी बताएं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट हो जाएगा। अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा जल्दी बताइए, 97 का आपको बताना। अन्वेषण का अगर संधि विच्छेद की बात किया जाए तो अनुजोर एशन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अनुजोर एशन, जो अन्वेषण का आपका संधि विच्छेद हो जाएगा। ओके, चलिए देखिएगा जगदम्बा का संधि विच्छेद क्या होगा, तो जगत जोर अंबा हो जाएगा, क्या हो जाएगा जी, जगत जोर अंबा। आप लोगों का आंसर बिल्कुल परफेक्ट है, ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए 99 बेईमान शब्द में उपसर्ग है। देखिए उपसर्ग जो है इसका शुरू का उच्चारण से आप यानी उपसर्ग निकाल सकते हैं, बे बे ईमान, ठीक है। तो ये जो है बे, बे जो लगा है नहीं उपसर्ग लगा करके एक नया शब्द बना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका बे राइट आंसर। सुकर्म में उपसर्ग बताना है, तो यहाँ भी जो है सु जो है क्या लगा है, एक उपसर्ग लग करके नया जो है मतलब क्या बना है, सुकर्म में नया जो आपका यानी शब्द बना है तो सु लगाया इसमें उपसर्ग होगा, तो इसका आंसर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। तो मैंने अभी आपको हंड्रेड क्वेश्चन जो प्रोवाइड किए जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए।